नमस्कार, मैं मीरा वैदी जोक्ति संस्थान में आपका स्वागत करती हूँ आज हमारी खास बातचीत में हमारी साथ उपस्थित हैं गुरुजी हम उनको प्रणाम करते हैं पहले नमस्कार पीजा आशी वाद जाबाता दे गुरुजी ब्यापार लोगों का आजकल ठीक नहीं चल रहा है बहुत सारी समस्याय आ रही है तो इस पर जोतिश क्या कहता है जी देखें ब्यापार के लिए सफल ब्यापारी किसको कहते हैं और लोग ब्यापार सुको करते हैं बहुत अच्छी तरीके से महद करते हैं, करजा लेते हैं, नोल लेते हैं, अपना पैसा जबाब की लगाते हैं, उसकी बार ब्यापार नहीं चल पाता है, उसकी बज़ा यह है कि आप अपनी पत्रिका को पहले दिखाएं कि आपका लगनेश का और दसमेश का संबन्द क्या है और आप किस चीज क्या ब्यापार कर रहे हैं, और आपकी कुंडली में वो ब्यापार मद्द सूट करेगा या नहीं करेगा, सबसे पहले यह देता है, बहुत जरूरी है, बहुत से लोग क्या करते हैं, गुर जी कहते हैं, ब्यापार पचास लाव उपे लगा दिये, या कह सकते हैं, किसी मतलब है, ठेकेदारी का, तो इसको उसको नुफ्सान हो जाएगा, तो जिसके कौन सा ब्यापार किसको क्या करना है, ये कुंडली के ओकोटिंग पूरा जस्टिफाई करके, फिर जिस ग्रहें आपको ब्यापार में शफल ब्यापारी बनाएगा, लाब ज़्यादा समस्याएं देख रहे हैं, तो क्या समाधान हो सकता इसके लिए, क्या जोतिश क्या कहता है, देखे, बहुत से लोग ऐसे कहते हैं, कि नौकणी हमारी लगती है, छूड़ जाती है, या नौकणी में जो अन्नी होना चाहिए, उस पकार के अन्नी नहीं हो पाती ह बहुत सारा भूलब समस्याबरी होने हैं, नौकणी के लिए सबसे पहले ये देखना है, कि हमारी कुनली में लगनेश की क्या पोजिशन हो, लगनेश कहते हैं लगन के मालिक को, तो लगनेश कहा गया है कि देहम रूपम चे ग्यानम चा, बढ़नम चे वला वलम, शुकम दुखम शुभावम चा, लगनेश भावा नीक शेद, लगनेश समयादी में दूत है, तो कभी भी आपको नौकणी में दिकत नहीं आएगी, और आप नौकणी में आपका प्रमोस करते करते पूरा पैसा नहीं मिलता है, कुछ नौकणी करने के बाद नौकणी छूड़ जाती है, या लड़ाय जगणा हो जाता है, उनके जो सीनियर है, जो मालिक होते हैं कमपनी के, तो कहीं ने कहीं उनके अंदर एक असल तुष्टी का अभाव बना रहता है, तो दर्सक जो कि मेचुर्टी ये जस्टिफाइ करने के लिए आपको पहले कुरली का लगनेश का बल देखना बहुत अवश्य होगा, तब आप अपनी नौकणी में क्या कहते हैं, शफल तपाएंगे और आप उसका लाब में देगा. गुरुशी, अजकर लोगों को संतान प्राप्ती में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही हैं, तो उसके लिए जोतिश में क्या समधान हैं, आप तर्शको को बताईएं. संतान का सीड़ा सीड़ा है, कि संतान के बाद से संतान से लोग परिशान भी है, वो संतान के लिए बहुत साई दवा कराते हैं, डाटरों के पास जाते हैं, पूरा घुम लेते हैं, फिर भी उनकी रपोर्टों कुछ नहीं आता है, वो संतान नहीं होती है. तो संतान के लिए हमारी कुंडली के अनुसारत पित्ल दोस्त का भी प्रभाव होता है और जो संतान बिलम से होती है और कुछ संतान मिश्क्रज हो जाती है सब्सक्राइब को अबरा वाइनाव दूताइब तो उसकी लिए हमें अपनी पत्रिका यानि कुणली के मध्यम से देखना होगा कि हमारी संतान अब यह संतान क्यों नहीं हो रही है शंतान विलम्भ से क्यों हो रही है डाक्टरी इलाज आपने करा लिए है फिर भी आपका उसका नाव नहीं मिल रहा है तो साथ केहते हैं कि दवा और दुवद साथ चलती है तो पुन्दली में लगण मेरी राहू बैठा है तो आपकी संतान लेट होगी यदि लगण में सनी बैठा है तो आपका पित दोस लगा है तो पित दोस में क्या है कि बंस की वृद्धी नहीं हो पाती है बंस बोलते हैं जर्शी की संतान आपकी बैड़ा हो दो आंका बंस की बंस की बंस की आपकी नहीं हो पाती है तो मेरा जो मानना है जो ठिस के साथ से हो नह expect शाब से कहते हैं सो helicopters का मत है पहले कुण dyli को दिखा है कि हमारी पंचभा संतान का होता है वहां क्या पोजिशन है इसकी दिश्टी बढ़ रही है या लगन में हमारे कौन सिग्रेव राजबान है वो पंचम दिश्टी ते बंचम आपको देख रहे हैं उसके साफ से आपकी संतार का योग बनेगा वो संतार आपको होगी लेकिन आप लोग क्या करते हैं कि आप आर्टरी लाज शारा कटा लेते हैं लोग सारे प्र९सकर करते पर ने पढ़ने एक लगा की दवा करे है दोला की दवा करा दी है वहांके लेकिन फिस तरीके से मुझणली को पहले वेजन करेंगे तभी आप बता पाएं संतार आपकी होगी या नहीं होगी उमस्पर प्राप्ति मिलेगी। गुरुजी दर्शकों से बहुत जादा सवाल हमारा आता है कि उनकी शादी में देविलंब हो रहा है, शादी उनकी नहीं हो पा रही है, उसके लिए जोतिश क्या बोलेगा। देखे, शादी समय से होना बहुत आवश्यक है, आप लेगा अच्छा प्रश्मी दिया, और हर किसी की ख्वाइश रहती है कि हमारे साधी का होगी। शादी के यह रहा है, उसमें शादीा करती है बैड़ा कि अभागला होता है, आप जूरा समसकर होता है। उसमें शादी एक जनव रहतर हिलुविहे होता है। या तो या तो कोई जातक या जादिका या लड़की या लड़की ऐसे बोल सकते हैं आप समझने पाएंगे यदि कोई लड़का या लड़की मांगलिक है तो सुवावे के रिष्टे आएंगे आपके पास बातचीत होगी आपके अधर में चाय नास्ता भी करेंगे लेकिन आप यह मांगलिक है तो 30 सार के बाद आपकी साधी होती ही आप मांगलिक है तो बिलंब से होगी सबस्य बड़ी बात इसमें है कि साधी आपको करनी है तो आप मांगलिक है तो मांगलिक साधी करेंगे तब आप परिस्ता चलेगा और आपको लाब होगा सत्तमभा होता है साधी का उसमें इदी आप आपका सनी यह सूर यह राहू बराजमान है क्योंसे होती है और आपके संबंध कहीं बन जाएंगे किसी स्याप डंबवले भी करेंगे तो आप परिस्ता कूप जाएगा प्रथा जनद्रह होते हैं शूर शनी और मंगल भी होते हैं राहू भी होता है ते अश्य क्या है कि साधी पिलंष। घुट आरं गलंग करें तो आपने साधी द्रोके से ऐसे लोग असंतुश टैते हैं तो पहले शाधी का लिई सब्सक्राइब करेंदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेद तो नी हो नहीं है, तो इसमे भी आपको देख रहते हैं, आपके माता पेता, आपके जो पैरेंस गार्जन है, उनके अंदर भी एक वाइस रहती है, हमारे पच्ची की जल्मी साथी हो, जल्मी उसको अपनी व्मेदारी ग्रास जीवरे प्रिवेश करें, उसके वोड़े पहले पत्ति के आपको देखने पड़े हो, तब आपको उसका लामने देगा, गुरुजे, धन प्राप्ती आज का एक बहुत बड़ा समस्या बनी वी है, लोगों को आजकर फिनाइंशल प्रॉब्म्स बहुत जादा आरी है, तो इस पर आपका क्या विचार है? देखे, धन के मै कर सकेंगे, यदि धन आपके पास नहीं आ रहा है, धन की कमी है, तो कहीने कहीं आप बहुत ज़्यारा उदास हो जाते हैं, और आपकी जो कामना है, जो आपकी अकांचा है, उस सारी कहीने कहीं रखी रह जाती है, इससे आप दिश्टर रहते हैं, धन प्राप्ती का योग, यानि महाल अच्मी योग कैसे आपकी पर्तिकार बनता है, और धन आप कैसे कमाएंगे, उसके लिए मैं आपको बताता हूँ, देखिए, यदि बार-बार आप पैसे कमा रहे हैं, आपके पास नहीं थैर रहा है, खर्च हो जा रहा है, धन नहीं आ रहा है, और आप बहुत आपकी रोजबर्रा जिंदगी में आप जो खान पान से लेके सारी चीज़े खरीदते हैं, उसके लिए बहुत जाजा चिंदित रहते हैं, क्या आपको पैसा नहीं है, तो नक्ष्मी प्राप्ती के लिए आपको देखना पड़ेगा, कि धन कैसे आपके पास आएगा, यद पुस के रिषाब से कुंडली का पहले आप जियेचन करवाएं, दिखवाएं कि आपका धन कैसे प्राप्त होगा, धन कैसे आपके पास ठहरा होगा, धन तो आपको पास आता है, पर ठहरते नहीं है, तो कैसे ठहरेगा, दूसरा लक्ष्मी का यो प्रयोग बताता हुए लक्ष्मी नमा, इस मंद का आप कमलगत्य के वाला लेकर जाप कर सकते हैं, इस याप लक्ष्मी की प्राप्ती होगी, वेदि आप नहीं कर पाते हैं, बैदे ब्रामण के द्वारा आप कराएं, बैदे काचारों से, तो भी इसका आपको लाव मिलेगा, और धन के लिए गया पर एक है तामे का बरतल ले, उसमें झो है रात को जल भन दें, और उसमें थोड़ा सा कीन ही जान नहीं और उसको लेकर जो बर्गत का प्यड होता है जैसे बर्गत बढ़ का प्यड बोलते हैं आपके यहाँ जो यूपी में यूपी में नहीं तो बढ़ के प्यारते के विफ़ना हान में दो हो ब होता है धन्यवाद गुरुजी आपने अपना कीम्ति समय हमें दिया दर्शकों उमीद करती हूँ आपको हमारा अपिसोड पसंद आया होगा दर्शकों अगर आपका कोई भी सवाल है कोई भी समस्या है आप भी ज़क हमें कॉल कीजे आपको हमारा नंबर स्क्रीन पे दिख जाएगा आप उस पे कॉल कर सकते हैं समस्या आपकी होगी समादान हमारा होगा मैं मीरा अलविदा लेती नहीं धन्यवाद 15 at the rig gmail.com